पिट्रोल के एड़ तो बहुत बड़ा हुआ है, हिम्मत नहीं करता है यह गारे चला है पहले सौर प्याग पिट्रोल लेते थे पुरा पटना चल लेते थे अब यह सौर प्याग लेते हैं तो हमको लगता है 30 किलो मेटर चलते फिर भार ना पड़ता है फिट्रोल का तो असर है बहुत ही वेनियेस्थिकD है आसकर हम लोग मिज्यम परिवार के लिए है तो हम क्या कहें बहुत ही इसक्तरा से बिहार में चलिए हम जिए परियौबशाइब तो बहुत बड़ा हुआ हिम्मत नहीं करता यह गारे चला है कि हम कहना चाहेंगे कि कम पिट्रूल कम हो एट कम होना चाहिए ऐसे कैसे चलेगा पहले के बच्छा पैकेट पे ज्यादा ही हर्च तो बहुत ज्यादा है पहले कितना का पेट्रोल लेते थे पुरा पत्ना चल लेते थे अभी सोर प्यक लेते हैं तो हमको लगता है 30 किलो मीटर चलते फिर भार ना पड़ता है यह जिए मिरो नम एमडी मॉनाजीर हुसेन कितना असर दिखने को मिल रहा है पेट्रोल की किमत पेट्रोल का तो असर है बहुत ही गैनिये इस्थिति हैं खासकर हम लोग मीडियम परिवार के लिए लूप tutte है बहुत ही फिर छत्रा से जो विहार में अकाकर पट्ना में में मीडियम, परिवार के लोग यह उसद वा कषिस शंकट तरह होल्या तो आपने सुना जिस प्रकार से लोगों का साथ तो पर कहना है कि पेट्रोल की किमत में लागातार जो बढ़ोती होड़ी है उसमें कहीं ना कहीं पैकेट पर ज्यादा खर्च देखने को मिल रहा है और लोगों का साथ तो पर कहना भी है कि पहले सौड का गातेल भढ़ाते थे तो काफी जादा घूम पाते थे लेकिन दूसरी तरह बात बता दूं आपको तो पेट्रोल की कीमत जिस तरह से बढ़ रही है विशे में जो यहाँ पे जो लोग आ रहे हैं उनका साथ तो पर कहना है कि यहाँ पे जो पेट्रोल की कीमत है उसमें लगतार बड़ोतरी के कारण हम लोग पहले क्या पेच्छा तेल कम ले रहे हैं आपको दिखा दें कि पेट्रोल की जो कीमत है एक्स्ट्रा प्रीमियम की वह 107 रुपया हो चुकी है और वहीं दूसरी तरफ आप देख सकते ह है कि नॉर्मल पेट्रोल का जो कीमत है एक चो तीन रुपया हो गए है आपको बता दूं डीजल को धूंब हो चुक हैonner जो लगतार जो है पेट्रॉल और डीजल का जो कीमत है वो लगतार बढ़ने के कारण पटना के वासी जो है तरहीं माम हो चुके हैं फिलहाल खबरों के लिए बने रहिए अगर अमारा खबर आपको बढ़ियां लगा हो तो लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को नहीं किया है तो जल्द से जल्द कर ले धन्यवाद